जय हिंद। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का बोलता है न्यूज़ में। बता दें कि इस वक्त हमारे साथ विशेष चर्चा करने के लिए जुड़ चुके हैं सिवान के मशहूर जनरल सर्जन डॉक्टर शाहनवाज आलम, जो किसी परिचय के मोहताज नहीं है। थोड़ा सा इनसे बात करेंगे और विस्तृत चर्चा करेंगे इनके लाइफ स्टाइल के बारे में। और अभी हाल ही में इन्होंने जन सुराज, जो कि एक अभियान है, एक विज़न है, एक सोच है, उसको इन्होंने ज्वाइन किया हुआ है। थोड़ा सा उसके बारे में हम जानने की कोशिश करेंगे कि एक अच्छे खासे काफ़ी नाम कमा चुके हैं इस डॉक्टरी लाइन में। तो जन सुराज में जाने का क्या मकसद है और थोड़ा सा लाइफ स्टाइल के बारे में जानेंगे इनसे कि क्योंकि बहुत सारे लोग हमेशा चर्चा करते रहते हैं, हमारे कमेंट बॉक्स में भी हमेशा कमेंट करते रहते हैं, अपनी प्रतिक्रिया देते रहते हैं कि डॉक्टर शाहनवाज आलम जो कि एक नॉर्मल फैमिली से उठकर सिवान में इतना बड़ी हस्ती आजकल कही जाती है, आखिर कैसे पहुँचे, इनसे बारे में थोड़ा जानेंगे क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट जो हैं, छात्र छात्राएँ या युवा इनसे इंस्पायर होते हैं, तो इनसे बात करेंगे। स्वागत है आपका सर हमारे चैनल में।
धन्यवाद।
तो शाहनवाज जी,
और आपके थ्रू से तमाम जनता का भी स्वागत, अभिनंदन है और स्वागत है।
आप अभी काफ़ी युवा हैं सर और काफ़ी कम कम समय में इतनी बड़ी शख्सियत बनना सिवान में, कैसे ये सब पॉसिबल हुआ सर?
देखिए, मैं अपने आप को उतना सीरियसली नहीं लेता। जैसे आप कह रहे थे तो मैं सोच रहा था कि इतनी बड़ी शख्सियत नहीं हूँ। ये मैं समझता हूँ कि मैं ये कोशिश करता हूँ कि अपना बेस्ट वर्जन बन पाऊँ, अपना एक मेरे हिसाब से जो ज़िंदगी का मकसद है वो ये है कि आप अपना बेस्ट पॉसिबल जो अचीवमेंट कर सकते हैं लाइफ के लिए वो करें, समाज के लिए जो सबसे अच्छा सोच सकते हैं, जो कार्य कर सकते हैं उसको करने की कोशिश करें। इस दौरान में अगर कुछ बन जाते हैं, समाज के लिए कुछ अचीव कर पाते हैं, परिवार के लिए कर पाते हैं, तो ये एक ऊपर वाले का करम है। मैं अपनी इसमें कोई बड़ाई नहीं समझता।
नहीं, अगर बिल्कुल आपकी ये बड़प्पन है, ये अलग बात है, लेकिन जिस प्रकार से समाज के अंदर, हमारे जो सोसाइटी है उसके अंदर जिस प्रकार से प्रतिक्रिया चलती रहती है, आजकल लोगों का अपना प्रतिक्रिया लोग देते रहते हैं और काफ़ी लोग आपसे इंस्पायर भी हैं, तो लोग जानना भी चाहते हैं सर कि एक नॉर्मल से फैमिली से उठकर यहाँ तक पहुँचना ये कैसे मतलब हुआ, थोड़ा सा इसके बारे में हम जानना चाहेंगे, अपनी लाइफ स्टाइल के बारे में थोड़ा बताइए।
देखिए, मैं ये समझता हूँ कि जितने भी लोग हैं तो आदमी से इंसान का जो सफ़र है, गालिब एक शायर गुजरे, उन्होंने कहा है कि बस कि दुश्वार है हर काम का आसान होना, आदमी को भी मयस्सर नहीं इंसान होना। तो ये जो आदमी से इंसान का सफ़र है ना, वो शिक्षा के थ्रू होता है। तो आ, समाज का योगदान रहा, परिवार का योगदान रहा, ऊपर वाले का करम रहा कि अच्छी शिक्षा मिल पाई और शिक्षा के थ्रू अपने आप को मैं इवॉल्व कर पाया। ये है कि मेरे साथ अगर ऐसा लगता है मुझे भी, मैं मेरी भी कोशिश रहती है, एक आदमी होता है ना कि उसको किसी चीज़ से फ़ायदा होता है तो वो चाहता है कि बाकी लोग भी इसको उससे फ़ायदा उठा पाएँ।
तो मेरी ये कोशिश रहती है और इसके ही क्रम में मैं एक शिक्षा संस्थान भी चलाता हूँ, दो तीन फ्री कोचिंग्स भी चलती हैं, इसके अलावा स्कॉलरशिप का प्रोग्राम हम लोग चलाते हैं। तो ये कोशिश रहती है कि अगर बच्चे पढ़ लिख जाएँगे और अपने आप का विकास कर पाएँगे। देखिए, एक जुगनू को छुपा पाना आसान है, एक दिए को छुपाना आसान है, लेकिन चाँद और सूरज को छुपाना मुश्किल है। तो ये इंसान जो है ना, चाँद सितारे की तरह बनने की कोशिश जो है वो शिक्षा के थ्रू ही हो सकता है। तो मेरे लिए खुशकिस्मती होगी कि मैं आ, मैं अपने आप को उस लायक नहीं समझता, लेकिन मैं अगर किसी को इंस्पायर कर पाऊँ, किसी को इस जर्नी में हेल्प कर पाऊँ कि वो भी अपने आप को शिक्षा के थ्रू अपना आत्म साक्षात्कार कर पाए, आत्मविकास कर पाए और समाज के निर्माण में कुछ योगदान कर पाए, तो मैं समझता हूँ कि यही है, मेरे लिए भी यही रास्ता रहा है। और मैं चाहता हूँ कि जो देश के युवा हैं, जो जो आपके चैनल के थ्रू इस बात को सुन रहे हैं, कि वो भी इस बात पे विचार करें कि ज़िंदगी का मतलब ये नहीं कि आप पैदा हुए हैं और खा रहे हैं, पी रहे हैं, ज़िंदगी को काट रहे हैं। कुछ सोचिए कि अपने परिवार के लिए कुछ अच्छा सोच पाएँ, समाज के विकास, देश के विकास में कुछ योगदान कर पाएँ। अगर आपके पास कुछ नहीं है, आपने कुछ अचीव नहीं किया, तो आप कहाँ से देंगे? आप तो रोजी रोटी के मसले में फंसे रहेंगे।
सर आपका सुनने में ये भी आता है आपके आसपास के इलाके से कुछ लोग आपकी जब तारीफ़ करते हैं आपकी बातें होती है तो ये भी लोग तारीफ़ करते हैं कि आपके यहाँ मतलब आटा चक्की वगैरह चलता था। और उसके बावजूद भी इतना बड़ा आपने कार्य किया ये सब कैसे संभव हुआ?
हाँ, मैंने खुद काम किया आटा
ये कैसे आपने किसका मतलब इसमें मेन ये जाता है रोल जाता है?
वही मतलब देखिए, सबसे आटा चक्की मेरे वालिद की थी और ज़ाहिर सी बात है कि आपके फादर का कुछ बिजनेस होगा तो आप जाते होंगे। मैं इसको कुछ बड़ा वो नहीं समझता, मैं इसको भुनाना नहीं चाहता। कई लोग
नहीं लोग सोचते हैं कि मैं उस जगह पे हूँ कैसे इतना डॉक्टर बन पाऊँगा?
आ, डॉक्टर बनना, देखिए क्या होता है कि बात मेहनत की है, बात धुन की है।
कुछ हालात मतलब
मेरे जुनून का नतीजा ज़रूर निकलेगा, इसी स्याह समुंदर से नूर निकलेगा। अगर आपने ठान लिया है, कोशिश कर लिया है, करना है, तो यार इसके लिए कोई अलग से पॉइंट नहीं होना चाहिए कि मेरे फादर ऐसे थे और मैं कर गया। नहीं, ये कुछ नहीं है। ये जो कुछ है समाज में हमारे पहले के जो लोग थे, जिन हमारे टीचर्स रहे हैं जिन्होंने मेरे एडमिशन के टाइम पे पैसा दिया, मेरे टीचर्स रहे जिन्होंने किताबें दी, मेरे अपने बड़े भाई रहे हैं जिन्होंने मुझे हेल्प किया पढ़ाई करने के लिए। तो कोई आदमी सेल्फ मेड एक फॉल्स वर्ड है। आदमी को उसका समाज बनाता है। सबसे पहले उसकी माँ उसके शिक्षक होती है, फिर उसका टीचर होता है। तो कोई सेल्फ मेड नहीं है, मैं भी नहीं हूँ। ये है कि समाज के थ्रू, जिसमें मेरे माँ बाप, परिवार और ईश्वर का आशीर्वाद, अल्लाह का आशीर्वाद रहा है उसमें, तो ये है कि कोशिश ज़रूर होनी चाहिए। अब आप घर बैठे रहेंगे, सोचेंगे, आपके पास एक बीज है, आपने उस बीज को लॉकर में डाल रखा है, तो उसमें से कितने फल लगेंगे? ज़ीरो। वो तो पेड़ भी नहीं होगा, अंकुरित भी नहीं होगा। तो ये जो चीज़ है, मैं समझता हूँ इस चीज़ को कि उसको बहुत ज़्यादा हाईलाइट करने की ज़रूरत नहीं है। ये है कि
चलिए सर एक सवाल रहेगा कि अभी जिस प्रकार से आपने बताया कि बहुत सारे आप सोशल वर्क भी करते हैं हिडन तरीके से, जैसे स्कूल वगैरह भी चलता है, कोई फाउंडेशन वगैरह भी आपका चलता है, लेकिन ये तो खैर बात की चीज़ें हैं, अच्छी भी चीज़ें हैं, आपको करना भी चाहिए। लेकिन जिस प्रकार से आप ये अभी जन सुराज एक जो अभियान है, एक विज़न है, एक सोच है, जो उसके फाउंडर है प्रशांत किशोर जी खुद वो कहते हैं, तो वो ज्वाइन करने का मकसद आपका ये समझ नहीं आ रहा है जनता को, क्योंकि एक मेडिकल क्षेत्र से एक पॉलिटिकल क्षेत्र में जाना, ये क्या मतलब समझ नहीं आ रहा है।
देखिए, राजनीतिक होना, मैं कभी भी सिंपल आदमी नहीं था। मैं राजनीतिक तो शुरू से, अगर आपकी राजनीतिक समझ है, आप समाज से सरोकार रखते हैं, आपको ताज्जुब होगा कि किस तरह से राजनीतिकों के जो फैसले होते हैं आम आदमी के जीवन को प्रभावित करते हैं, तो आप बिना इन्वॉल्व हुए रह नहीं सकते हैं। अभी एक बंदा है, कुछ मोनू ऐसे कुछ करके नाम है, उसने एक वीडियो डाल दिया कि मैं आ रहा हूँ, फिर उसमें मैं आप नाम आप भी जानते हैं, हरियाणा के जो होम मिनिस्टर हैं उन्होंने कहा कि भाई हमारा संरक्षण भी है उसको, फिर वो उसमें कुछ दूसरी समुदाय के लोग ओवर रिएक्ट कर गए, फिर आप देखिए वो दंगा कहाँ तक फैला, अब वहाँ और क्या चीज़ें हो रही हैं।
हाँ, मोनू माने सुना मेवात में जो हुआ था
तो नफ़रत की पूरी राजनीति दस साल से की जा रही है। आप टीवी चैनल्स पर डिबेट सुन लेंगे तो इस तरह का है। अभी एक नाम लेके कहना शायद अच्छा बेहतर ना हो, एक एंकर ने कहा कि final solution, final solution, permanent solution, final solution, वो हिटलर का हिट, हाँ हिटलर के हिटलर विश्व युद्ध के नहीं, हिटलर ने first world war second world war के बीच यहूदियों के लिए इसका इस्तेमाल किया था।
permanently permanently हाँ ये वर्ड ये वर्ड हाँ विश्व युद्ध के दौरान यूज़ किया गया था बिल्कुल। हम्म, हाँ बिल्कुल। हाँ इस्तेमाल किया गया था।
तो ये एक एक तरह से दस साल से जो राजनीति की जा रही है, अब इसका फसल काटी जा रही है। 2024 में इसी फसल के बदौलत पे चुनाव लड़ा जाएगा।
हम्म,
2014 का जो चुनाव था ना, वो करप्शन के मुद्दे पे लड़ा गया था। 2019 का जो चुनाव था ना, वो आतंकवाद और राष्ट्रवाद के नाम पे लड़ा गया था।
पुलवामा भी शामिल था।
अब ये जो, हाँ, अब ये जो है ना, अब ये जो चुनाव है ये हिंदू मुस्लिम मुद्दे पे लड़ा जाएगा, धर्म के, धर्म के नाम पे लड़ा जाएगा। तो आपको क्या लगता है कि आप ये सब होते देखते हुए चुपचाप बैठ सकते हैं? आप ये कोशिश नहीं करेंगे कि ऐसा समाज का निर्माण, मैं आपको बहुत क्लियर कट बात बता दे रहा हूँ, मेरी अपनी राय ये है कि विश्व का, पूरे समाज का भविष्य यही है कि सर्व धर्म समभाव होना चाहिए। आप एक दूसरे के धर्म का इज्जत करें, एक दूसरे के प्रैक्टिसेस का इज्जत करें, कोई सुपीरियर नहीं है।
अच्छा, थोड़ा सा आप दूसरे दिशा में ले चलेंगे तो उससे भी एक सवाल रहेगा कि अभी जिस प्रकार से सर तीन महीने से आप देख पा रहे हैं मणिपुर का जो स्थिति बना हुआ है सर, कल की जो अगर न्यूज़पेपर में पढ़ेंगे तो एक ही परिवार के तीन लोगों को हत्या कर दिया गया, जो कि कुकू समुदाय, कुकी समुदाय के लोग थे। वो बेचारे सोए हुए थे और उन पर अचानक गोलियाँ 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 की बौछार कर दी गई। सोए हुए व्यक्ति, जो छोटे छोटे बच्चे भी थे उसमें, किस प्रकार आप देखते हैं, क्या देश जो है किस दिशा में जा रहा है सर?
देखिए, बहुत सोची समझी उसके थ्रू पूरे दुनिया में देखेंगे ना, सिर्फ हिंदुस्तान में नहीं, आप पाकिस्तान में भी देखेंगे तो वहाँ धर्म का बोलबाला हो रहा है। आप तुर्की में भी देखेंगे तो वहाँ जॉब नहीं है। रेसिप तैयब एर्दोगान ने कहा कि भाई ये सिर्फ हेगिया सोफिया में नमाज़ पढ़ाने लगे अचानक से। इसराइल में देखेंगे तो नेतन्याहू छठी बार वहाँ प्रधानमंत्री बने हैं और उन्होंने एक बाकायदा कानून पास कर लिया है कि अब संसद से कोई कानून पास हो जाएगा, भले वो मानव जो वो है ह्यूमन राइट्स के अगेंस्ट हो, तो उसको सुप्रीम कोर्ट कैंसिल नहीं कर सकता है। तो पूरे दुनिया में देखें, आप बोरिस जॉनसन को देखें, आपको लगता है कि वो ब्रिटेन का प्रधानमंत्री बनने लायक था? आप डोनाल्ड ट्रंप को देखें, आपको लगता था कि वो हिलेरी क्लिंटन को हरा सकता था? लेकिन एक राइट विंग फिलोसफी के ना पूरी दुनिया में एक बोलबाला चला हुआ है आज के डेट में। तो ये एक एक अंधी दौड़ है। कितने साल होगा, दस साल होगा, बीस साल होगा, एक पूरा नैरेटिव सेट किया गया है कि ये कम्युनिटी जो है वो अगेंस्ट है। जैसे वो उसने मैक्सिकन लोगों के खिलाफ डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि to make make America great again, तो क्या अमेरिका ग्रेट अगेन ग्रेट नहीं था? तो ये एक नैरेटिव सेट करने की कोशिश की जाती है ताकि आम मुद्दों से हमारे मुद्दे क्या हैं, रोज़गार, शिक्षा, स्वास्थ्य, पलायन, इस पे ना बात करके हम ये बात करें कि हमारा धर्म सुपीरियर है कि इसका धर्म सुपीरियर है, इसकी शोभा यात्रा निकले कि इनका अखाड़ा चहलुम का जुलूस निकले। तो ये जानबूझ के मुद्दों से भटकाने वाली बात है। घर में दाल चावल नहीं है तो कम से कम यही बात करें कि तुम्हारा बेटा बड़ा है कि मेरा बेटा बड़ा है, तुम्हारा बेटा ज़्यादा सुंदर है कि मेरा बेटा ज़्यादा सुंदर है। तो एक नैरेटिव है और मैं समझता हूँ कि जनसुराज एक नैरेटिव है, ये जो नफ़रत की नैरेटिव है उसके अगेंस्ट में।
तो जन सुराज क्या लगता है दो हज़ार चौबीस को लेकर जन सुराज क्या करेगी सर बिहार में? चुनाव वुनाव लड़ने का तो ये नहीं
चुनाव तो वो लोग लड़ेंगे।
लड़ेंगे मतलब
हाँ,
तो कहीं ऐसा तो नहीं सर, ये भी लोग बात करते हैं कि जन सुराज मोदी के बी टीम में है जैसे कि।
पार्टी
देखिए, इससे अगर किसी को नुकसान होगा ना तो सबसे ज़्यादा बीजेपी को होगा। जन सुराज से अगर कोई पहला आदमी जीता ना तो आफाक जीते, मुस्लिम कैंडिडेट थे। बीजेपी को 28 करोड़ के इस देश में एक कैंडिडेट नहीं मिलता है मुस्लिम जो एमएलए का चुनाव लड़ने लायक है। 28 करोड़ लोगों में इसको एक आदमी नहीं मिलता है। इसका पहला आदमी जीता तो मुस्लिम जीता, एक बात। दूसरी बात यह है कि जनगणना के और जाति जितनी संख्या है उसके आधार पर रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए, नहीं तो आपके मुद्दे कौन उठाएगा, आपकी बातें कौन रखेगा। तो जब प्रशांत किशोर यही बात, आबादी के हिसाब से हिस्सेदारी होनी चाहिए, प्रशांत किशोर ये बात कह रहे हैं।
यानी आबादी के हिसाब से हिस्सेदारी होनी चाहिए।
प्रशांत किशोर को अगर मान लीजिए कुछ बनना था तो बीजेपी ज्वाइन कर लेते। आपको लगता है कि प्रशांत किशोर के बराबर का बीजेपी में कोई यहाँ नेता है?
प्रशांत किशोर बीजेपी में रह जाते, आराम से कम से कम अनुराग ठाकुर की जगह सूचना प्रसारण मंत्री ही बन जाते, या अगर नीतीश कुमार के पीछे लग्गू लगे रहते तो यहाँ कम से कम एटलीस्ट नंबर टू तो थे ही प्रशांत उनके पास से नीतीश कुमार के बाद। तो अगर आप लोगों का परसेप्शन नहीं, कहने के लिए तो मैं कुछ ना कुछ बात कहेंगे, लेकिन आपको खुद आप, आपको खुद भी तो देखना है ना कि वो आदमी क्या कह रहा है और उसका ट्रैक रिकॉर्ड देखना है। हाँ, ये है कि उन्होंने 2014 में मोदी जी का चुनाव प्रचार किया था, तो 2015 में उन्होंने नीतीश कुमार का भी किया था, ममता बनर्जी का भी किया था।
लगभग छः सीएम बना चुके हैं।
देखिए, जनता बनाती है। मैं दोबारा मैं दोबारा देखिए, प्रशांत हो सकता है कि अपने बारे में ज़्यादा मुगालता पालते हो, वैसा कुछ नहीं, जनता बनाती है।
खुद कहते हैं।
जनता को नैरेटिव सेट करके देना होता है। जनता को लगना चाहिए कि मुद्दे क्या हैं, जनता को लगना चाहिए कि किस मुद्दे पे वोट करें, हमारा कंसर्न क्या है। मीडिया के थ्रू, मैनिपुलेशन के थ्रू लोगों को ये समझा दिया गया है कि बुलेट ट्रेन बन गया तो आपका ज़िंदगी सही हो गया। आपके लोकल ट्रेन का हाल देख लीजिए, आप पैसेंजर्स का हाल देख लीजिए, एक्सप्रेस ट्रेन का हाल देख लीजिए। अभी वो
जनरल वो स्लीपर के आगे जेन, मतलब जनरल के आगे स्लीपर भी फेल है। अभी जो स्थिति है स्लीपर की वो मतलब पहले जो जनरल की हुआ करती उससे भी बदतर स्थिति है अभी स्लीपर की।
तो आप ये बताइए, तो फिर आप बुलेट ट्रेन पे खुश होइए। ये वही जनता है ना जो बुलेट ट्रेन से खुश हो रही है।
बुलेट ट्रेन सर मतलब क्या आम जनता बुलेट ट्रेन में सवार कर सकती है?
अच्छा नहीं नहीं एक्चुअली शाहनवाज जी एक सवाल रहेगा जिस प्रकार से अभी ज़्यादा समय हो गया खैर एनडीए और इंडिया दो वर्ड अभी काफ़ी चलन में है काफ़ी चर्चा हो रहा है उस पर इंडिया वर्सेस एनडीए तो क्या लगता है कि क्या होगा इस बार 2024 में इंडिया वर्सेस एनडीए?
अभी वही देखा जाए तो।
कौन इंडिया है कौन इंडिया है?
देखिए, ये एक एक्रो एक, एक एक्रो एक एक्रोनिम है, एनडीए नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस।
नहीं आप अपनी एक राय रखें बस।
वहाँ डेमोक्रेसी नाम की कोई चीज़ है नहीं। अगर आप 20 परसेंट आबादी को अपने यहाँ कोई रिप्रेजेंटेशन नहीं देते हैं तो ये डेमोक्रेसी नहीं है। 28 करोड़ लोगों से आप नफ़रत करते हैं। एक बड़ा आदमी आरएसएस का ये भी कह के गया कि हम लोग एक वार पे हैं, वी आर एट वार, हम जंग लड़ रहे हैं, एक इंटरनल वार कर रहे हैं। तो आप 28 करोड़ पॉपुलेशन को अपना दुश्मन समझते हैं। बोर्ड लगा देने से सबका साथ सबका विकास, ये एक थ्योरेटिकल बात हो जाती है।
अच्छा अच्छा सर एक सवाल मेरा आ गया अभी चलिए। जिस प्रकार से बीजेपी सरकार 2024 में जो विज़न लेकर आई और महिलाओं के सम्मान को लेकर बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का जो सम्मान लेकर जो एक नारा लेकर आई क्या लगता है कि अभी अभी जिस प्रकार से देश में बेटी के साथ लड़कियों के साथ जो व्यवहार किया जा रहा है आए दिन रेप हो रहे हैं आए दिन आप मणिपुर की घटना अगर आप देखेंगे सर वो तो खैर दो महीना पहले का वीडियो लेकिन हाल ही में वायरल हुआ है। तो कैसा स्थिति रहा होगा जब एक भीड़ एक गैदरिंग जब दो लड़कियों को निर्वस्त्र करके दौड़ा रही है कैसा स्थिति बना होगा किस प्रकार से आप सोचते हैं सर?
देखिए, तो शर्म करने वाली, शर्म शर्म करने वाली बात है, लेकिन इसमें ख़ास तौर पे ये भी बहुत इंपॉर्टेंट बात हो जाता है कि ये एक बार तो हुआ नहीं।
जी।
हमारा जो खून है ना वो सेलेक्टिव खोलता है। उसके पहले ब्रजभूषण सिंह का मामला हुआ था, तो क्या हो गया ब्रजभूषण सिंह के मामले में?
चार क्लीन चिट मिल गई क्लीन चिट मिल
छोड़ दीजिए, मैं वो नहीं, डिटेल में नहीं जानना चाहता। इन्होंने कहा भी, जब उस पर एक स्टेटमेंट दिया साहब ने, एक स्टेटमेंट दिया, उस पर भी उन्होंने कहा कि इस तरह की घटना कहीं भी हो, असम में हो, राजस्थान में हो, छत्तीसगढ़ में हो या मणिपुर में हो, तो यहाँ भी वो राजनीति खेल गए, या बिहार में हो, यहाँ भी राजनीति खेल गए। सवाल ये है कि ये तो उन लोगों को सोचना पड़ेगा जो इस स्लोगन में बिलीव करते हैं। मैं इस स्लोगन में बिलीव नहीं करता। दूसरी बात, पहले सवाल पे वापस आते हैं कि एनडीए इंडिया का जो ये बनाया है ना, तो ये सिर्फ एरिथमेटिक है, ये गुणा जोड़ घटाओ इसको सोच रहे हैं। जब तक नैरेटिव नहीं सेट होगा ना, तब तक इंडिया ये जो अलायंस बना है, ये एनडीए के लिए कोई बहुत स्ट्रांग अपोनेंट नहीं बन पाएगा।
तो कैसे?
एनडीए का क्या है? एनडीए का है हिंदुत्व, एक रिलीजन बेस्ड आइडेंटिटी, नेशनलिज्म, राष्ट्रवाद, बहुत हाई लेवल का, बहुत वायलेंट टू सर्टेन एक्सटेंट, और पब्लिक वेलफेयर, लोगों को राशन मिल रहा है, लोगों को सम्मान राशि मिल रही है। तो इसके अगेंस्ट में इंडिया का नैरेटिव क्या है? जब तक नैरेटिव नहीं होगा ना, आप संख्या जोड़ करके चुनाव नहीं जीत सकते हैं।
बिल्कुल।
नैरेटिव बनाना पड़ेगा, लोगों के पास मैसेज आना चाहिए कि आप जो है कुछ ऐसी चीज़, लोग अपना फ़ायदा चाहते हैं, बिल्कुल सिंपल बात है। कोई लॉन्ग टर्म विजन, सबको पता है कि इकोनॉमी ख़राब हो जाएगी, माहौल ख़राब हो जाएगा तो हमारे बच्चे दंगाई बन जाएंगे, लेकिन लोग फिर भी जा रहे हैं क्योंकि उनके अंदर ये भावना डाल दी गई है ना मीडिया के थ्रू। दस साल से, दस साल से ये जब वो चल रहा था, जब कोविड आया था, तो पूरा मीडिया ऐसे बिहेव कर रहा था जैसे किसी खास समुदाय के वजह से कोविड फैल रहा है। रेडियो रवांडा करके कभी आप देखेंगे तो एक पूरा प्रोपेगेंडा का रवांडा में वो था, उसके बाद से बड़ा जीनोसाइड हुआ।
रेडियो जी।
तो आज हमारे यहाँ रेडियो रवांडा के दस दस चैनल है, वहाँ एक चैनल था।
वहाँ पे जी।
तो ये एक नैरेटिव सेट किया गया है। और देखिए बात समझ लीजिए कि कोई एक फॉर्मेशन बना लेने से फिर आपस में भी डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होगा, यहाँ दसों लोग होंगे जो अलग अलग जीतना चाहेंगे। जनता के पास मैसेज जाना चाहिए, जनता के पास ये ख्याल होना चाहिए सही मुद्दों पे वोट कर पाए।
कहीं ना कहीं
सर जातीय जनगणना को लेकर क्या आपकी राय है? जैसे कि नीतीश कुमार जी अभी अभी देखेंगे टीचर्स लोग को खास करके जिस तरह टाइट किया गया है उनका व्यवस्था टाइम पे जो जाने का है चार बजे फिर उनको वापस आना है रोज़ जाँच बैठ रहा है इसको लेकर क्या आपकी राय है?
ये देखिए, मैं इसको समझता हूँ कि जन सुराज के कार्यक्रम के बाद ही हुआ है, ठीक है। इसको जातीय जन, आपके दो सवालों के दोनों अनरिलेटेड है। जातीय जनगणना को छोड़ देते, इस पे बात कर लेते हैं। डेफिनेटली पिछले दो तीन महीनों में शिक्षा का स्तर और स्वास्थ्य के स्तर में सुधार आया है।
जन सुराज की अपर सचिव है।
जन सुराज के विचारधारा में हम लोगों जो चुनाव,
ज़्यादातर योगदान के के पाठक को मान रहे सर जो अपर सचिव है।
अच्छा मैं बात आप कहें तो मैं कंप्लीट कर लेता अपनी बात।
ना ना
मैं समझता हूँ कि हमारा जो प्रयास है वो ये, हमारे पास कई सारे ऐसे लोग हैं जो चुनाव लड़ना चाहते हैं और वो M L A M P बनना चाहते हैं, उनका भी स्वागत है।
जी।
लेकिन हमारी असल जो कोशिश वो ये है कि असल मुद्दे पे बात की जाए, असल मुद्दे पे चुनाव लड़ा जाए और गवर्नमेंट का जो काम है गवर्नमेंट वो काम करे। तो के के पाठक शिक्षा में बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है कि स्वास्थ्य के मामले में भी सुधार आया है। आप रोज़गार के मामले में भी कुछ पहल देख सकते हैं आने वाले समय में। हमारे लोग चुनाव लड़ेंगे, जीतेंगे, हारेंगे, वो अलग बात है। हमारा बड़ा प्रयास जो है वो व्यवस्था परिवर्तन का है। व्यवस्था परिवर्तन लोग समझते हैं कि अच्छा ये चाहते हैं कि ये हट जाए वो आ जाए, नहीं, हम जनता को जागरूक करना चाहते हैं कि जनता सही मुद्दों पे बात करे। के के पाठक का काम वाकई बहुत अच्छा है।
के के पाठक ने अच्छा काम किया, लेकिन देखिए इधर की टीचरों पे भी तो एक पहाड़ टूट पड़ा है ना, एक हफ़्ते के अंदर में उनको सारा गणना करके दे देना है, रात दिन उनको काम करना पड़ेगा।
अच्छा, आप उसको जातीय जन, आप, आप उसको जातीय जनगणना से जोड़ करके देख रहे हैं। ये देखिए एक, एक अतिशयोक्ति है हमारे लिए पास कि के के पाठक ये नहीं कहना चाहते कोई भी, ये दोनों अलग-अलग चीज़ें हैं। दोनों चीज़ें अलग-अलग इसलिए हैं कि शिक्षा पे जोर है। अब हमारे यहाँ सिस्टम बना है, चाहे बीजेपी की गवर्नमेंट हो, चाहे कांग्रेस की गवर्नमेंट हो, चाहे आरजेडी का हो, ये व्यवस्था बना हुआ है कि शिक्षक इस गणना को करेंगे। ये व्यवस्था गलत है, मेरी अपनी राय अगर कहेंगे तो शिक्षक को अगर बच्चों को पढ़ा दें, आप एक बात जानिए कि कई देश ऐसे हैं जैसे जापान है, जापान में क्या नेचुरल रिसोर्स है? ना वहाँ पेट्रोलियम है, ना वहाँ खनिज पदार्थ है, ना वहाँ फार्मिंग होती है। दुनिया के वन ऑफ लार्जेस्ट इकोनॉमीज़ में से है। कैसे? वहाँ की जो पॉपुलेशन है वो वहाँ का रिसोर्स है। तो शिक्षक बच्चों को पढ़ा लें, बच्चों को मैं जिसको कहता हूँ चाँद सितारा बना लें।
ज़्यादातर वो लोग सेल्फ मेड प्रोडक्ट यूज़ करते हैं सर।
आ, उसके अलावा बेसिकली एक्सपोर्ट करते हैं, एक्सपोर्ट करते हैं चीज़ों को बना करके, टेक्नोलॉजी को एक्सपोर्ट करते हैं। तो हमारे यहाँ के लोग तो वही हिंदू मुस्लिम का लड़ाई लड़ रहे हैं, हमारे यहाँ के लोग तो धर्म बचा रहे हैं, हमारे बच्चे जो हैं वो व्हाट्सएप पे गेम खेल रहे हैं और गो हाँ पबजी खेल रहे हैं, गोदी मीडिया से ज्ञान बटोर रहे हैं।
पबजी खेल रहे हैं।
सही बात।
तो ये मैं मानता हूँ कि शिक्षकों पे बोझ है, लेकिन शिक्षकों को कहीं ना कहीं सरकारी शिक्षा व्यवस्था में सुधार की आवश्यकता थी। एक गरीब आदमी कभी भी प्राइवेट हॉस्पिटल नहीं जाता है, नहीं या नहीं जा पाता है, और एक गरीब आदमी अपने बच्चे को सरकारी स्कूल में ही भेजेगा। अगर वहाँ, मैं खुद सरकारी स्कूल से पढ़ा हूँ, तो अगर व्यवस्था अच्छी नहीं होती तो मैं शायद डॉक्टर नहीं बन पाता।
अच्छा, देश की अगर बात की जाए तो अभी अभी देखा गया कि वो जो वर्दी वाले एक अफसर थे, उन्होंने स्पेशल चुन चुन कर तीन आदमी को गोली मारा उन्होंने।
आरपीएफ के जो आरपीए के जो जवान थे जो ट्रेन में जो हादसा हुई थी।
जरा उन पर भी आप कुछ अपनी राय देंगे बताइए।
देखिए, नफ़रत की क्या होता है ना, नफ़रत बोते बोते ना, वो उसने कहा भी है कि टीवी पे उसका वीडियो में वीडियो में
हाँ, कुछ लोग का कमेंट ये है ना सर कि मीडिया जो है इसमें मेन जो है मीडिया का रोल है। आपने इतना नफरत घोल दिया जिसकी वजह से आज ये।
एक्सट्रीम एक्सट्रीम मीडिया को दोषारोपण कर रहे हैं सर।
आ, देखिए आप लोग भी खुद मीडिया से हैं तो इसमें ऐसा हुआ है कि मीडिया का पतन हुआ है, लेकिन साथ साथ समाज का भी पतन हुआ है।
बिल्कुल।
ये जो मीडिया के लोग हैं समाज से ही निकल के आ रहे हैं, इसलिए मैं कह रहा हूँ, इसलिए नैरेटिव चेंज करने की ज़रूरत है, असल मुद्दों पे बात करने की ज़रूरत है, जो सर्व धर्म समभाव की भावना है उस पर काम करने की ज़रूरत है। ऐसा नहीं हो सकता है कि आप समझें कि आपका धर्म बड़ा है और मैं ये मान लूँ कि मेरा धर्म छोटा है। बात हम मिल कर के और पूरी दुनिया में शांति व्यवस्था तभी बनी रहेगी जब हम एक दूसरे के धर्म का, भावनाओं का, आस्थाओं का आदर कर पाएंगे।
ठीक है। सर आपका क्या विज़न है, आप क्या सोच रहे हैं राजनीति में, क्या आपको एमएलए एमपी वगैरह बनना है?
ना, ज़रूरत ही नहीं।
मतलब ज्वाइन करने क्या मकसद है?
ज्वाइन करने के पीछे मकसद ये है कि हम लोग जो जनसुराज की भावना है या जो असल मुद्दे हैं वो जनता तक पहुंचा पाएँ।
सर सर लास्ट सवाल है जी जो शिक्षा विभाग में अभी जो मतलब चेंजिंग दिन पर दिन होते जा रहे हैं कहीं ना कहीं ये जनसुराज की उपलब्धि हो सकती है।
देखिए, काम तो जो करंट गवर्नमेंट है वो कर रही है। हमारी उपलब्धि इस सेंस में मानी जाएगी कि हम मुद्दों पे सरकार को काम कराने के लिए बाध्य कर पाए।
बाध्य कर तो ये एक तरीके से आप लोगों की उपलब्धि भी हो सकती है।
बहुत बड़ी उपलब्धि नहीं मानी जाएगी जब तक जनता जागरूक नहीं होती है, जनता के अंदर एक बदलाव नहीं आता है, तब तक हम लोग ये नहीं मानेंगे कि ये हो पाया है।
तो ये अलग बात है, खामोश खड़े रहते हैं, फिर भी जो लोग बड़े हैं वो बड़े रहते हैं। बहुत ही बेबाकी से एक अलग अंदाज़ में इन्होंने सारे सवालों का जवाब दिया। बिल्कुल एक एक्सपीरियंस पर्सनालिटी ही इस इस सवालों का जवाब दे सकती है। यकीनन कहा भी जा सकता है कि जिस प्रकार से हमारे देश में जो नफ़रत की हवा चल चलाई गई है, जो नफ़रत की हवा जो चल रही है, कहीं ना कहीं उस हवा को किसी दूसरी दिशा में चेंज करने की आवश्यकता है। फिलहाल हमारे साथ जुड़े थे डॉक्टर शाहनवाज आलम जी। मैं मोहम्मद इकबाल और आप देख रहे हैं बोलता तब तक ले इजाज़त।